So hey guys, welcome back to my YouTube channel So guys, आज की वीडियो में बताऊंगे जो WhatsApp पर new policy आई थी उसको आप कैसे update जो हुआ है अभी new update आया है कि WhatsApp पर ऐसे कोई policy नहीं होगी अगर आपका account जैसे हो सकता है कि when होने बाला था फरवरी को बट आपका जो WhatsApp का account है वो block नहीं होगा और आपका WhatsApp account है सेफट अपने खुद ही update करके बताया है जो WhatsApp पर आप देख पाएंगे So आज की वीडियो में यहीं बताएंगे तो इस वीडियो को last तक देखाएं बिल्कुल भी skip मत करना अगर वीडियो पसंद आता है वीडियो को like करना इस वीडियो को जादर जादर share करना और चैनल को subscribe करके साथ यह bell icon को wall में प्रेस कर लेना तो फटा-फट से वीडियो को start करते हैं Finally आपको क्या करना है सबसे पहले हम अपना WhatsApp ओपन करके दिखा देते हैं So आपको status के option पे tap कर देना है जैसे आप status के option पे आ जाते हैं और आपको कुछ इस तरह से interface आ जाता है और आप देख पाएंगे कि WhatsApp ने खुद अपने story पर mention किया है कि मैं इस policy को जो भी policy थी उनको reject कर दिया है और finally अपना decision दे दिया है काफी अच्छे update तो जैसा कि आपने देखा कि कुछ इस प्रकास है आपको इस story पर mention किया WhatsApp ने अपनी privacy को save करने के लिए जैसा कि यहां लिखा है आपकी जो WhatsApp है उस पर कोई खत्रा नहीं है और यह विल्कुल safe है तो अब चलते हैं second पे यहां लिखा है WhatsApp cannot read your list into your personal conversation as there and to end the encrypted तो यहां लिखा है आपके जो WhatsApp पर content है और location है इन चीजों को share नहीं किया जाएगा और जो आपके message है उनको भी share नहीं किया जाएगा और आपके जो WhatsApp पर message है इनको बिल्कुल safe है अब यह सिधा सिधा link इस्टोरी पर mention कर दिया है तो अब चलते हैं third one यहां लिखा है आपको WhatsApp cannot see your shared location यह WhatsApp किसी के साथ आपकी location को share नहीं करेगा तो आप यहां से बिल्कुल safe है तो चलते हैं आप your contact with Facebook WhatsApp आपके contact को Facebook के साथ नहीं share करेगा तो इसी से यही proof होता है कि आपके जो प्राइविसाप की जो privacy policy ID update के कारण इस privacy को इन स्टोरी पर mention करने के बाद इससे यही सिध होता है कि WhatsApp बिल्कुल safe हो चुका है काफी लोग signal application की वो चले गये थे इससे यही सिध होता है कि आपको यह application जो WhatsApp application है privacy policy को सब कुछ clear कर दिया है जो आप देख पाए हैं तो WhatsApp ने सब कुलियर कर दिया है कि आपको यह safe है और आप यूज कर सकते हैं अगर यह वीडियो कैसा लगा अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को subscribe करके साथ ही वेल आइकन को वाल में प्रेस कर देना ऐसी इंट्रेस्टिंग वीडियो इस चैनल पर मिलते रहेंगी तो गाइस मिलते हैं नेस्ट वीडियो में तब तक के लिए जैहिंद बंद मत्रम वूट बाई